Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो भी छात्र BCom 2nd year में है उनकी हम लेकर आए हैं public finance का पेपर है। तो public finance में आपको ये देखेंगे, जिसे हम राजस्व भी कहते हैं या फिर लोक वित्त भी बोलते हैं उसको, या फिर सामाजिक वित्त भी बोलते हैं। अब देखो आपसे ये क्वेश्चन इस तरीके से बोलता है और इस क्वेश्चन का आंसर मैं पहले से करा चुका हूँ। इसका एक फर्स्ट जो वीडियो हमने डाल रखी है आप देख लेना, अब प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगी। उसमें सिंपली दे रखा है राजस्व के बारे में कि राजस्व का जो राज कह सकते हैं सामाजिक वित्त क्या होता है, राजस्व क्या है, सामाजिक वित्त को ही राजस्व बोलते हैं और साथ ही लोक वित्त भी इसको बोलते हैं। इसे आप क्या समझते हैं, उसकी परिभाषा को बिल्कुल एक्सप्लेन किया है मैंने अच्छी तरीके से। वो फर्स्ट वीडियो आप देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा या फिर आप सीधे प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ठीक है, BCom 2nd year और वहां आपको आल वीडियो मिल जाएंगी, आप वहां जाके देख सकते हैं। चैप्टर वाइज आपको जो है वो उस तरीके को एक्सप्लेन किया गया है बीकॉम वालों के लिए, तो वहां देख सकते हैं। या आप यहाँ देखो, उसके बाद में आपसे एक क्वेश्चन इसमें और ऐड कर रखा है, वो दे रखा है सामाजिक वित्त, जिसे लोक वित्त बोला जाता है, एवं निजी वित्त में अंतर आपसे पूछ लेता है। ठीक है, देखो इसमें अंतर क्या होता है कि सामाजिक वित्त और लोक वित्त में अंतर आपसे क्या करना है। तो देखो यहाँ सिंपल दे रखा है सामाजिक लोक और वित्त में निजी, मतलब सामाजिक या फिर लोक वित्त में निज और निजी वित्त में अंतर आपसे पूछा गया है। तो यहाँ ये क्वेश्चन को हम एक्सप्लेन करेंगे आज के इस वीडियो में, आपको लास्ट तक बने रहना है। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को वीडियो को शेयर कर देना है और कोई इशू तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो देखो यहाँ आपको देखो यहाँ कुछ दे रखा है, तो ये यहाँ से देखो सामाजिक वित्त लोक वित्त में अंतर स्पष्ट करने से पहले ये ज्यादा महत्वपूर्ण है कि इन दोनों का आशय समझ लिया जाए और राजस्व या लोक वित्त के अंतर्गत इस सरकार की उन वित्तीय क्रियाओं, ठीक है, क्रियाओं का अध्ययन करते हैं जिनके द्वारा जनता की सामूहिक आवश्यकताओं की पूर्ति एवं तथा उनकी संतुष्टि को अधिकतम करने का प्रयत्न किया जाता है। मतलब यहाँ उन्हें बोला गया है, आपको यह दिख रहा है नहीं, लेकिन मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ पूरा तरीके से, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ बोला गया है देखो जो सामाजिक वित्त का अर्थ क्या होता है, यहाँ बोला गया है देखो यहाँ देखो यहाँ से देखो ये बोला गया है, यहाँ से यहाँ से देखो ये लोक वित्त या फिर सामाजिक वित्त के अध्ययन अंतर्गत हम सरकार की उन वित्तीय क्रियाओं को अध्ययन करते हैं। मतलब कि लोक वित्त के अंतर्गत क्या आता है आप ये देख लीजिए, मैं आपको समझा दे रहा हूं, मतलब इसको करने की जरूरत नहीं है, देखने की जरूरत नहीं है। मतलब लोक वित्त का मतलब होता है कि जनता की सामूहिक समस्याओं की पूर्ति करी जाए, जनता की सामूहिक समस्याओं की पूर्ति की जाए तथा उनकी उनकी संतुलन जो संतुष्टि है, उनकी जो उनकी संतुष्टि है उनको अधिक अधिकतम करने का प्रयत्न किया जाए, मतलब उनकी संतुष्टि को अधिक से अधिक किया जाए, ये उन्होंने बोला गया है। ठीक है, ये चीज किया जाए। और उसकी बात कह रहा है जबकि निजी वित्त में देखो कह रहा है जबकि निजी वित्त में एक व्यक्ति विशेष की आवश्यकता की, अब देखो जो निजी वित्त होता है उसमें निजी वित्त में क्या होता है, हमने लोक वित्त के बारे में बताया कि जनता की सामूहिक आवश्यकताओं की जो उनकी सामूहिक जो आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति की जाए, संतुष्टि के लिए अधिकतम प्रयत्न किया जाए, ये हमारे लोक वित्त बताता है, राजस्व बताता है, उसके अध्ययन किया जाता है। लेकिन निजी वित्त के अंतर्गत अध्ययन किसका किया जाता है कि एक व्यक्ति विशेष, एक व्यक्ति है उसकी विशेष की आवश्यकता।
एक व्यक्ति है उसकी खुद की विशेष की आवश्यकता की तृप्ति के संबंध में जो वित्तीय क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तो याद रखना, जो निजी वित्त का मतलब होता है जो स्वयं की स्वयं की पूर्ति के लिए, स्वयं की आवश्यकताओं के लिए जो कदम उठाए जाते हैं वो हमारे निजी वित्त के अंतर्गत आते हैं। और सामाजिक या फिर लोक वित्त के अंदर जो आते हैं, पूरी हम जनता के लिए, जनता के सहायता के लिए जो सामूहिक सहायता होती है उसकी पूर्ति के लिए हम यदि कोई कदम उठाते हैं तो वो हमारा लोक वित्त के अंतर्गत आता है। अब समझ चुके हैं। चलो, अब आपको ये तो पता होगा कि डाल्टन ने एक मत दिया था, एक परिभाषा दी थी, इनके बोला गया कि व्यक्तिगत और सामाजिक राजस्व में आय और व्यय दोनों की कह सकते हैं दृष्टियों में अंतर है, उन दोनों की दृष्टियों में क्या बेटा अंतर है। अब दो कौन कौन से अंतर है वो आप देखेंगे, दृष्टि में कौन कौन सा अंतर है। तो यहाँ बोला गया है कि लोक वित्त और निजी वित्त में मुख्य अंतर क्या क्या है। अब यहाँ से हम जाएंगे और यहाँ से एक्सप्लेन करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ बोला गया है आय और व्यय का समायोजन। यदि आप हमारे इस नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप टेलीग्राम पर जाइए, वहां सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप टेलीग्राम पर टच करके आप उस वीडियो को देख पाएंगे, वीडियो है और वहां आपको नोट्स की PDF आपको मिल जाएंगी, जाके डाउनलोड कर सकते हैं, चाहिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो देखो यहाँ कह रहा है आय और व्यय का समायोजन। अब इनमें दोनों में अंतर क्या होता है, देखो कह रहा है लोक वित्त में आय और व्यय का समायोजन निजी वित्त की अपेक्षा एक भिन्न ढंग से होता है। जैसे क्या बोला गया है, जैसे निजी वित्त में एक सामान्य व्यक्ति पहले अपनी आय का अनुमान लगाता है कि उसने कितना कमाया एक व्यक्ति ने, फिर और फिर उसके अनुसार अपने व्यय की राशि निर्धारित करता है कि मैं इतने रुपए कमा रहा हूं और इतने खर्च कर दूं। जबकि लोक वित्त में सरकार पहले यह निश्चित करती है, पहले यह निश्चित करती है कि उसे विभिन्न मतों पर कुल कितना खर्च करना है, ठीक है। लेकिन सरकार जो लोक वित्त होता है उसमें सरकार ये निश्चित करती है कि विभिन्न जो पद है, मत है, उन पर क्या कहां कितना खर्च करना है और तत्पश्चात वह आय के साधन खोजती है। उसके बाद आय के मतलब कि वो कहां से कमाए इतने रुपए, उसके बाद वो खोजती है। तो ये होता है लोक वित्त और आय वित्त में अंतर। उसके बाद में उद्देश्य के आधार पर देखा जाए तो देखो एक व्यक्ति प्रत्येक कार्य लाभ के उद्देश्य से करता है। कोई व्यक्ति है और वो अपने कार्य को कैसे करेगा, आप कहोगे वो अपने कार्य को कैसे करेगा, वो अपने कार्य को, यह बोला गया है एक व्यक्ति अपने कार्य का लाभ उद्देश्य से करता है। जब भी कोई व्यक्ति अपना काम करेगा, कोई भी कार्य करता है तो लाभ के उद्देश्य से करता है कि इससे मुझे कुछ लाभ होगा। जबकि सामाजिक और सरकारी कार्यों का उद्देश्य अधिकतम सामाजिक कल्याण होता है। मतलब जबकि जो सरकार का कार्यों का उद्देश्य क्या होता है कि वो अधिकतम वो लोगों की कल्याण करे, इसलिए। और आप जान सकते हैं, बस इतना ही लिख देना यही। उसके बाद में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे आय की लोच। आय की लोच पर यहाँ डालने के बाद में लिखेंगे कि व्यक्तिगत आय की तुलना में जो सामाजिक आय में अधिक लोच होती है, मतलब व्यक्तिगत आय की तुलना में जो सामाजिक आय होती है उसमें अधिक लोच होती है, क्योंकि सरकार के ऊपर जनता का विश्वास होता है। अर्थात सरकार कुछ अतिरिक्त कर लगाकर अपनी आय में सुगमता से वृद्धि कर सकती है, जबकि व्यक्तिगत रूप में संभव नहीं है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर एक नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे जिसका नाम होगा ऋणों का स्वभाव। अब ऋणों का स्वभाव में क्या होता है, देखो बोला गया है, ये बोला गया है यदि, <clears throat> देखो यहाँ बोला गया है यदि व्यय आय से अधिक है, यदि व्यय है मतलब हमने खर्च किया वो आय से अधिक खर्च कर दिया, तो ऋण की आवश्यकता दोनों प्रकार की व्यवस्था में पड़ती है। यदि मान लो तो आप क्या करेंगे, तो भाई कर्ज लोगे वहां से, जब आपने कमाया सौ रुपए खर्च कर दिया डेढ़ सौ रुपए, तो क्या करोगे, कर्ज तो लोगे कहीं ना कहीं से। परंतु ये कह रहा है परंतु दोनों अवस्थाओं में बढ़ती है, आप स्वराज भी कर सकते हैं जो राजस्व होता है, सरकार भी कर्ज लेती है, ठीक है। और यहाँ कर रहे परंतु देखो, परंतु एक व्यक्ति की तुलना में सरकार की ख्याति अधिक होती है, ठीक है, जो ख्याति है वो अधिक होगा, अतः ये आसानी से ऋण प्राप्त कर लेती है, मतलब सरकार है वो आसानी से ऋण प्राप्त कर लेती है, जबकि व्यक्ति ऋण दान की इच्छा पर मिलना स्वभाव होता है, मतलब बहुत कम मिलता है कि वो अपनी इच्छा से इतना ऋण ले सकता है, लेकिन सरकार को जितना चाहे वो ऋण ले लेती है, उसे आसानी से मिल जाता है। लेकिन व्यक्ति को एक ऋणदान की बात की जाए, ऋणदाता जो होता है वो इच्छा, अपनी इच्छा के अनुसार देता है कि भाई मैं तुम्हें इतना ही पैसा दे सकता हूँ, उससे ज्यादा नहीं दे सकता। तो एक पॉइंट यहाँ वो है, ठीक है, तो इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। और नेक्स्ट यहाँ देखो बोला गया है व्यय, व्यय का स्वभाव, देखो ऋण का स्वभाव था, अब व्यय का स्वभाव क्या है वो देख लीजिए। यहाँ कह रहा है व्यक्ति का व्यय सामान्य उपभोक्ता कह सकते हैं जो उपभोगकार, उपभोगकारी होता है वो होता है, ठीक है, उपभोगकारी होता है। और यह बोला गया ये अधिकतम लाभ और प्राप्ति की भावना से प्रेरित होता है, जबकि जो सरकार के जो व्यय होता है वो प्रकृति की दृष्टि से भिन्न होता है और वे उत्पादन भी होते हैं, मतलब उत्पादक भी होते हैं, वो खर्च भी करते हैं, साथ ही उत्पादक उन्हें लाभ भी मिलता है, और ये उपभोगकारी भी होते हैं, ये उपभोगकारी भी हैं, इस प्रकार से कह सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट और व्यय का ढांचा पर टच ये हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे कि व्यक्ति समाज में रहने के कारण उन्हें या फिर उनके व्यय ढांचे पर रीति रिवाज और आदत आदि का प्रभाव पड़ता है। मतलब यदि कोई व्यक्ति समाज में रहता है तो उसकी जो व्यय करने का जो होता है ढांचा वो रीति रिवाज के अनुसार ही होगा, और इसके विपरीत सामाजिक जो व्यय होता है उसका, उसका जो आकार होता है या फिर स्वरूप होता है वो राज्य की विचारपूर्ण अपनाई गई आर्थिक नीतियों द्वारा निर्धारित एवं संचालित होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बोलना है बजट की प्रक्रिया के बारे में। तो यहाँ कुछ बहुत सारे पॉइंट दे रखे हैं, आप जिससे चाहें आप यहाँ से लगभग छह से सात क्वेश्चन या टॉपिक याद करो और वहां से आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ बोला गया निजी वित्त व्यवस्था में प्रिया अपनी आय में भी कुछ बचा, देखो कह रहा है जो निजी वित्त होता है, जो व्यक्ति वित्त होता है, व्यक्ति कह सकता है जो अपने वित्त है उसमें जो अपनी आय में कुछ बचाने की नीति की बुद्धिमानता समझता है, मतलब कि जो हमने कमाया उसमें कुछ बचाया जाए, ये भी उसमें बुद्धिमानता, अर्थात बचत का बजट का बजट अच्छा माना जाता है। और उसके बाद में क्या है, ये देखो आय और व्यय अवधि के बारे में बोला गया, आय और व्यय के अवधि के बारे में, ठीक है, गोपनीयता के बारे में, शक्ति का प्रयोग कहाँ होता है, तो वो ये चीज यहाँ एक्सप्लेन करनी है आपको संगठन के बारे में। तो आप ये देख सकते हैं कि व्यक्ति की वित्त संबंधी अनेक स्वतंत्रताएं होती हैं, वह चाहे किस समय, सॉरी, वह चाहे जिस समय को आधार मानकर अपनी वित्तीय निजी जो निर्धारण कर सकता है, जबकि सामाजिक वित्त की जो अवधि एक वर्ष होती है, मतलब जो होती है, जो सामाजिक वित्त होता है उसकी जो अवधि होती है वो एक वर्ष होती है, एक वर्ष तक आप उसको नहीं कर सकते। लेकिन सामाजिक जो और जो नीति वित्त, कह सकते हैं निजी वित्त होता है वो अपने ऊपर डिपेंड करता है, व्यक्ति के ऊपर डिपेंड करता है, वो जब चाहे खर्च करे और जब चाहे उसका यूज करे। उसके बाद में देखो गोपनीयता की बात करें तो यहाँ बोला गया है कि व्यक्तिगत जो वित्त होता है वो प्रबंध, जो प्रबंध नेतृत्व गोपनीय रखा जाता है और उसके विपरीत सरकार अपने वित्तीय जो समर्क होते हैं उनको सामाजिक रूप से प्रकाशित करती है तथा बजट का अधिक से अधिक विज्ञापन और प्रसार किया जाता है। जो बजट आता है उसका विज्ञान कह सकते हैं जो विज्ञापन एवं प्रसार किया जाता है। तो यही बात की जाए शक्ति की बात में, तो सरकार द्वारा बल प्रयोग कर वसूल लिया गया या ऋण लिया जाता है। तो बल के द्वारा देखो सरकार क्या करती है, अपने ऋण वसूल, ऋण वसूलती है सरकार अपने पावर के द्वारा, तो वो कहा जाता है कि बल पूर्व कर सकती है, बल प्रयोग करके वसूल लिया जाता है या फिर ऋण लिया जाता है। परंतु निजी वित्त में बल प्रयोग का प्रयोग कोई स्थान नहीं है। आप निजी वित्त है तो आप बल का प्रयोग नहीं कर सकते, और वह तो केवल स्वच्छ एवं सद्भावनों से ही ऋण या फिर सहायता प्राप्त कर सकता है। तो यहाँ बस इतना ही लिखिए, ग्यारह बारह पॉइंट लिखने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद में आप यहाँ स्पष्ट करेंगे कि भाई यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे। उपरोक्त वितरणों से स्पष्ट है कि लोक एवं निजी वित्त में पर्याय अंतर है और इस अंतर के कारण ही ना तो सार्वजनिक वित्त के सिद्धांतों को निजी जीवन में सार्वभौमिक रूप से स्वीकार किया जा सकता है और ना ही निजी वित्त के सिद्धांत पूर्ण रूप से राजस्व में अपनाए जा सकते हैं। तो ये थे जो आपको सामाजिक वित्त और निजी वित्त में अंतर के बारे में मैंने एक्सप्लेन किया। आप इस तरीके से एग्जाम में करके आएंगे। आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देंगे। Thank you for watching this video, bye bye.